हेलो मेरे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरी उम्मीद और मेरा विश्वास आपके साथ है सब कुछ अच्छा और बेहतर होगा। विदेश जाने का सपना है, विदेश जाने की सोच रहे हो कि विदेश कैसे जाया जा सकता है, क्योंकि देखो ऐसा होता है, जब मैं 12-13 साल पहले मेरा भी विदेश जाने का सपना इसलिए हुआ था क्योंकि मेरे पास इंडिया में अपॉर्चुनिटीज़ नहीं थी। तो मेरे पास अपॉर्चुनिटीज़ इंडिया में 10-15 हज़ार की जॉब है और घर की जो फिनेंशियल सिचुएशन उससे पूरी हो नहीं रही थी और इतनी मेरे पास अपॉर्चुनिटी नहीं थी कि मैं इंडिया में जाके अपना खुद का बिजनेस कर सकूँ, क्योंकि कोई भी बिजनेस करने के लिए आपके 10 से 20 लाख रुपए बैंक बैलेंस होना चाहिए बिहाइंड में, कोई भी बिजनेस आप कर लो या कोई ऐसी स्किल सीखो। तो हमने इतना पढ़ाई करा नहीं, हमारे पास एक ही अपॉर्चुनिटीज थी कि विदेश जाके काम करा जाए ताकि उस पैसों, तो भगवान की दुआ से मैंने आज 13 साल कंप्लीट कर चुका हूँ विदेश में और भगवान इतना पैसा हो गया है कि मैं अगर आपको जॉब ना रहे या जॉब 2 साल बाद मैं परमानेंट रिटायर होने वाला हूँ कि मैं को विदेश में काम नहीं करना। मैं आप लोगों को चाहता हूँ कि 15 साल विदेश में करें, उस पैसों को बचाएं ताकि आप घर के घर जाके अपने पैसे भी इनकम, देखो मेरी पैसिव इनकम रेंटल है, कुछ मेरी एफडीज है, तो इस तरह से मैंने अपनी इनकम बनाई, पचास हज़ार से साठ हज़ार रुपये आ जाती है और अभी 2 साल और है तो उस पैसे को बचा के और इन्वेस्ट करेंगे तो धीरे धीरे अपनी जो लाइफ है वो और मैच्योर और सिक्योर होगी। तो आप भी वो चीज़ कर सकते हो। तो विदेश जाने का सपना है, ये चैनल बिल्कुल सही है। मेरा एक कमेंट्स आया था मेरे चैनल पर, तो मैं आज स्क्रीनशॉट पर देता हूं, पहले उसको पढ़ते हैं। और अगर आप Singapore जाना चाहते हो, मलेशिया जाना चाहते हो, यूरोपियन कंट्रीज में जॉब लेना चाहते हो, Poland, Malta, Croatia, Bulgaria, Romania, warehouse job, construction jobs, बहुत सारी JOBS अवेलेबल है। आपका क्या कमेंट्स है, आपके क्या क्वेरीज हैं, आप मुझे कमेंट्स करना। कोई भी आप विदेश जाना चाहते हैं या कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो उसके ऊपर भी वीडियो बनाए, आपका कमेंट्स पढ़ा जाएगा उसके ऊपर भी। जैसे आज मैंने एक कमेंट्स पढ़ा है। हाँ, एक चीज़ और थी, अगर विदेश में सेक्रीफाइस करना सीख लिया आपने तो भाई पैसों को बचा के आप अपनी लाइफ, अपनी फैमिली की लाइफ बहुत अच्छी कर सकते हो। क्योंकि देखो ऐसा है यार, आज के ज़माने में एट प्रेजेंट अगर पचास हज़ार रुपये की इनकम है तो फैमिली अच्छी सी लाइफ गुजार सकती है, तो वो हमारे पास नहीं तो विदेश जाके ही पूरी हो सकती है। अब बात करते हैं जो आज का सम, स, सवाल है, कमेंट्स है, आपका क्या कमेंट्स है उसके ऊपर भी आगे वीडियो आएगी, तो कमेंट्स करना भर भर के और वीडियो को शेयर कर देना। तो आ, एक सवाल कमेंट्स था, सर मुझे लग रहा है एजेंट ने मेरी फाइल नहीं लगवाई अभी तक, क्योंकि मैंने एमओएम पर पासपोर्ट नंबर लगाकर चेक करा, उसमें नो रिकॉर्ड आ रहा है, तो क्या ये सच है या गलत है? देखो इंडिया में Singapore के लिए काफ़ी फ्रॉड हो रहे हैं, 3-4 महीने से वेटिंग हो रही है। तो अगर Singapore के लिए आप अप्लाई करें, चाहे वो Work permit हो या S Pass हो, एम्प्लॉयमेंट पास हो, एजेंसीज अप्लाई कर रही है, तो आपको पता कैसे लगेगा कि रियल है या नहीं है? तो सबसे पहले एक वेबसाइट आती है, मैं स्क्रीनशॉट पर देता हूँ, W W W dot M O M dot Gov dot S G. तो जो मिनिस्ट्री ऑफ मैन पावर जो यहाँ की ऑर्गेनाइजेशन है जो हैंडल करती है work permits, Singapore foreigners work permits जो हैंडल करती है, तो उस वेबसाइट पर जाकर अगर आपकी एप्लीकेशन लगी है तो वहाँ पर ज़रूर शो होगी और आपको अपना पासपोर्ट नंबर डालना है और एप्लीकेशन नंबर डालना है। अगर agent passport number application number नहीं दे रहा है कि आपने पासपोर्ट डाल के देखा वहाँ रिकॉर्ड आ रहा है नहीं, क्योंकि अगर आपकी फाइल लगती है, आपकी फाइल लगाई जाती है तो वहाँ पर बताएंगे प्रोसेस में चल रहा है या पेंडिंग चल रहा है या रिजेक्ट हो गया है या अप्रूव्ड हो चुका है। अब इसमें कितने दिन लगते हैं, जैसे आपकी एप्लीकेशन लगी तो 14 वर्किंग डेज, अगर आपको जैसे एक तारीख को फर्स्ट ऑफ अप्रैल तो ऑफिस हॉलीडे, अगर सेकंड ऑफ अप्रैल को आपकी फाइल लगी है तो आपका जो रिजल्ट है वो 20 अप्रैल तक आ जाएगा, 14 वर्किंग डेज। तो 14 वर्किंग डेज में आप अगर आपकी फाइल 2 अप्रैल को लगी तो 3 अप्रैल को आप चेक कर सकते हैं W W W dot M O M dot gov S G. ये Singapore का बताना तो पासपोर्ट नंबर डाल सकते हो। अगर आपकी एजेंसीज आपको एप्लीकेशन नंबर उस हिसाब से भी चेक कर सकते हैं। और आप मेरे चैनल की वीडियो जाके देखेंगे तो आप अपना परमिट आईपीए कैसे चेक कर सकते हैं, वो ऑलरेडी वीडियो बहुत सारी हैं, आप देख सकते हैं। अगर पेंडिंग आ रहा है तो पेंडिंग, रिजेक्ट आ रहा है, अगर वहाँ शो नहीं हो रहा है तो इसका मतलब आपकी फाइल नहीं है, आपका एजेंट आपके साथ बेवकूफ़ बना रहा है। तो भाई भी सतर्क। तो Singapore की प्रोसेस या किसी भी कंट्री की प्रोसेस हो, आपको उस कंट्री के ऊपर रिसर्च करना है। तो आपका क्या सवाल है? आई होप सो वीडियो अच्छी लगेगी, वीडियो अच्छी लगी like and subscribe. Thank you for watching this video.